आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में देखिए क्या बोला है कि एक सेल है जिसका EMF 4.5 वोल्ट है और उसे हमने कनेक्ट किया एक डायोड के साथ जिसका पोटेंशियल बैरियर है 0.7 वोल्ट, ठीक है। और बोला है कि एक्सटर्नल रेजिस्टेंस जो है सर्किट का वो है 190 ओम। तो हमें बस करंट निकालना है सर्किट के थ्रू कितना फ्लो होगा। तो चलिए सबसे पहले इसका सर्किट डायग्राम बना लेते हैं। क्या बोला गया है देखिए, एक डायोड है, ठीक, तो डायोड बना लेंगे इधर, जिसके साथ सीरीज़ में एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है 190 ओम का। यहाँ लिख लिया हमने 190 ओम और इसको हमने फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट किया एक बैटरी के साथ जिसका पोटेंशियल है 4.5 वोल्ट। देखिए फॉरवर्ड बायस में तो हम पी टर्मिनल ऑफ डायोड को पॉजिटिव साइड ऑफ बैटरी से कनेक्ट करेंगे, ठीक, और एन साइड को नेगेटिव साइड ऑफ बैटरी से। तो ऐसे कनेक्ट कर दिया हमने और इसके थ्रू हम आई करंट फ्लो कर रही है मानेंगे, तो हमें करंट ही ये I करंट कितनी होगी ये निकालनी है। तो बैटरी का पोटेंशियल है 4.5 वोल्ट और potential drop across the diode कितना है 0.7 वोल्ट, ठीक। तो ये देखिए अगर आप आ, हम यहाँ इस सर्किट में अगर के वी एल लगाएं इस डायरेक्शन में ऐसे लूप लेके, तो क्या होगा देखिएगा, I करंट इस डायरेक्शन में और यहाँ 0.47 वोल्ट का ड्रॉप हो रहा है। तो ये क्या होगा देखिएगा, ये होगा 4.5 एक 4.5 माइनस 0.7, ठीक है, जो ड्रॉप हो रहा है, minus I into one ninety equals to zero, ऐसे हो जाएगा ये, ठीक है। तो यहाँ से हमें आई की वैल्यू निकालनी है, तो हम क्या करेंगे देखिए 4.5 माइनस 0.7, ये क्या हो रहा है, ये हो जाएगा 3.8 equals to I into one ninety, ये ऐसे हो गया। तो आई की वैल्यू क्या होगी, ये हो गई 3.8 divide by 190 which is 3.8 divide by 1.9 into hundred, ऐसे लिख सकते हैं हम इसको, ठीक है। और ये देखिए 1.92 ज़ा होता है 3.8, तो 2 डिवाइड बाय 100 यानी into ten raise to minus two हो गया, ठीक है, एम्पियर। तो ये हो गया, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं twenty into ten raise to minus three ampere. तो हमारा करंट क्या हो जाएगा, 20 मिली एम्पियर, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है अपना सही ऑप्शन है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।